नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों डायरेक्ट इस साइट से मैं आपको ये वीडियो दे रहा हूँ। दोस्तों 35 फीट इस घर का जो चौड़ाई और लंबाई है, लगभग ये स्क्वायर ज़मीन आपके पास है 35 बाई 35 का। थोड़ा बहुत कम बेसी होगा तो आप अपने बेडरूम के साइज़ में या फिर हॉल के साइज़ में, डाइनिंग एरिया के साइज़ में थोड़ा बहुत 19-20 करके दोस्तों इस वाले डिज़ाइन को आप बनवा सकते हो, क्योंकि बहुत ही सही तरीके से इस घर को डिज़ाइन किया गया है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और इसमें अटैच बाथरूम भी है, कॉमन बाथरूम भी है, हर चीज़ है, पूजा रूम भी है, किचन भी है, बेडरूम की तो यहाँ पे संख्या गिनने लायक है। चलिए मैं आपको एक एक चीज़ दिखाता हूँ और इसका मैं पीडीएफ भी डाल दूँगा। अगर इस वाले वीडियो पे हज़ार से प्लस लाइक आएंगे तो मैं आपको इसका पीडीएफ भी मुहैया करवा दूंगा। दोस्तों घर के आगे में ये जो पोर्टिको का ऑप्शन है दोस्तों, आपके पास जगह है आप कर सकते हैं, वरना इसको स्किप किया जा सकता है। आगे बढ़िए। एक चीज़ और ऐड करता चलूँ दोस्तों, ये घर का मेन एंट्रेंस है और एंट्रेंस कभी भी 4 फीट से आपको छोटा नहीं देना, प्लस कर सकते हैं, 4 फीट से छोटा एंट्रेंस आपको बिल्कुल भी नहीं देना है। आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट थोड़ा सा एक्सटेंड हुआ है चूँकि यहाँ पे सीढ़ी रूम बनाया जा रहा है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। आपकी डायरेक्ट एंट्री जो है वो तो हॉल में होती है। हॉल का आप साइज़ एक बार चेक कर सकते हैं, कितना स्पेशियस दोस्तों यहाँ पे आपको हॉल मिलने वाला है। पूरा का पूरा जगह आप देख सकते हैं ये हॉल में। और साथ ही साथ दोस्तों इसके बगल में आपको जो है वो डाइनिंग एरिया भी मिलने वाला है। ये जगह जो है वो डाइनिंग एरिया का होने वाला है, ठीक है। तो एल शेप में आप इसको हॉल प्लस डाइनिंग एरिया रख सकते हैं। आपको मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं एक स्टेयर रूम बनाया जाएगा, सीढ़ी रूम बनाया जाएगा, ठीक है। सीढ़ी के लिए जगह है, आप बाहर से भी सीढ़ी के लिए एंट्रेंस दे सकते हैं और यहाँ से दोस्तों पार्टीशन होगा, तो ये दोस्तों आप अंदर वाले भी सीढ़ी का उपयोग कर सकते हैं और बाहर से अगर रेंटर वगैरह रखते हैं तो वो लोग भी एंट्रेंस डायरेक्ट अपना जो है वो सीढ़ी के पास ही रख सकते हैं, ताकि नीचे वाले फ्लोर में किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस ना हो। यहीं पे एक कॉमन टॉयलेट कम बाथरूम भी देखने को मिल जाता है कुछ इस तरीके से, ठीक है। वीडियो पे बने रहिए, हर एक चीज़ दिखाऊंगा दोस्तों। और साथ ही साथ दोस्तों पेन और पेपर आपके पास है तो साथ ही साथ दोस्तों आप ड्रॉ भी करते चल सकते हैं। ये कॉर्नर में आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारा पहला मास्टर बेडरूम है, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे तो एक अटैच बाथरूम भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ देख सकते हैं ये अटैच बाथरूम भी मिलेगा। ये जो दीवार है ना, ये दोनों बाथरूम को, कॉमन बाथरूम और साथ ही साथ दोस्तों जो, अ, अटैच बाथरूम है, दोनों को अलग कर रहा है, ठीक है। मतलब कि पाइप वगैरह ले जाने में एक ही पाइप से दोस्तों दोनों का आउटलेट जो है वो आप सेप्टिक टैंक तक पहुंचा सकते हैं। ये चीज़ें हो जाती है जब नज़दीक नज़दीक में बाथरूम होता है तो आपको लॉन्ग टर्म में दोस्तों काफ़ी फ़ायदा होता है, पैसे भी कम खर्च होते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पाइप वगैरह इसमें नहीं लगाने पड़ते हैं। दोस्तों ये अभी बेडरूम में हूँ और आप देख सकते हैं हमारी इंट्रेंस हुई थी, ठीक है, और इस तरीके से कुछ हॉल का सेटअप है। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये जो दोनों गेट दिख रहे हैं ना, दोनों बेडरूम के हैं, ठीक है। आपको मैं दिखाता चलूँ, ये देखिए, ये बेडरूम आप देख सकते हैं, बेडरूम नंबर टू दूसरा बेडरूम है, और ये बेडरूम नंबर तीन, ये तीसरा बेडरूम है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो डाइनिंग एरिया है, डाइनिंग एरिया के बिल्कुल बगल में देखेंगे तो यहाँ पे किचन आपको मिल जाएगा, और साथ ही साथ दोस्तों उसके बगल में एक पूजा रूम भी देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से ये किचन हो गया, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं कि पूजा रूम भी देखने को मिल रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप भी अपना घर जो है वो बनवा सकते हैं। किसी प्रकार की कोई दिक्कत है आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल सकते हैं। फिर मिलता हूं दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।